Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम एक marketing का बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आए हैं। जैसे मैंने पिछले लेक्चर में कहा था कि आज हम जो डिस्कस करेंगे वो बात करेंगे PRICING STRATGIES की। पहले भी हमने प्राइसिंग पढ़ी हुई है, जैसे प्राइसिंग थी, स्किमिंग प्राइसिंग, PENETRATION PRICING। आज भी कुछ डेफिनेशंस लेके आए हैं प्राइसिंग की। बड़ा इंटरेस्टिंग आपको लगेगा कि लगेगा कि वाकई अच्छा ऐसे भी होता है, ये चीज़ें अपने डेली लाइफ में देखते हैं तो अब आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में इसकी जब हम देखते हैं marketing में किस तरीके से हम इसको देखते हैं, चेक करते हैं। तो कुछ बेसिक सी टर्म्स हमारे पास, जैसे सबसे पहले हम बात करें प्राइसिंग की, तो पहली प्राइसिंग है जी हमारे पास, that is monopoly pricing. Monopoly pricing में क्या है, इसमें क्या होता है, कंपटीशन नहीं होता, no competition, competition is absent. इसमें सेलर क्या होता है, सेलर के हाथ में सब कुछ है। जैसे जो चाहेगा, जो उसका मन करेगा उस तरीके से प्राइस को सेट कर सकता है। जैसे अगर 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 बात करें सिंपल सी सेंसिबल एग्जांपल है, जैसे कोई गांव है ना, उस गांव में कोई भी दूर दराज कहीं पे भी कोई डॉक्टर नहीं है, सिर्फ एक डॉक्टर होगा। अगर कोई रात को बंदा बीमार पड़ जाए, कोई भी बीमार पड़ जाए तो वो क्या करेगा, बीमार पड़ेगा तो वो क्या करेगा, शहर चला जाएगा जहाँ पे 100 किलोमीटर दूरी पे एक हॉस्पिटल है, वहाँ पे आपको काफ़ी सारे डॉक्टर्स मिलेंगे, या वो अपने नज़दीक जो उसके गांव में ही है एक डॉक्टर है उसके पास जाएगा। ऑब्वियसली क्या करेगा वो, उस डॉक्टर के पास जाएगा जो उसके सबसे नज़दीक होगा, तो उसके साथ वो बार्गेनिंग नहीं कर सकता। हालांकि डॉक्टर के साथ बार्गेनिंग नहीं कर सकते। अब वो डॉक्टर की फीस जितनी भी होगी उसको देनी पड़ेगी। That is the monopoly pricing. Monopoly pricing क्या है कि जब कंपटीशन नहीं है, क्योंकि वहाँ उस एरिया में, उस गांव में सिर्फ एक ही डॉक्टर था या डॉक्टर है, उसके आसपास उसके कंपटीशन में कोई भी डॉक्टर नहीं है, तो वो जितनी फीस चार्ज करेगा लोगों को मजबूरी में देनी पड़ेगी। तो मोनोपोली प्राइसिंग क्या होती है, जब कोई भी कंपटीशन ना हो, जब कोई भी कंपटीशन नहीं है, तब जो प्राइस सेट किया जाता है, सेलर फ्री है, वो अपनी मर्जी से प्राइस को सेट करेगा और जितना ही प्राइस सेट करेगा लोगों को देना ही पड़ेगा, क्योंकि लोगों की एक मजबूरी होती है, तो उसे बोलते हैं मोनोपोली। कहते हैं ना उसकी मोनोपोली है उस टाइम पे, ठीक है। तो जैसे हमने बात की, जब आ, अगर उसकी बात करें, आ, जब हमारे पास आए थे टेलीकॉम सर्विसेज की बात करें, शुरू में स्पाइस आया था, तो आउटगोइंग इनकमिंग जो कॉस्ट थी उसके प्राइसेस बहुत ज़्यादा थे।
हालांकि जब एयरटेल भी, एयरटेल ने फोर जी लॉन्च किया जियो से पहले, तब भी एयरटेल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा थे। तब वो क्या, क्या यूज़ कर रहे थे? That is the monopoly pricing. उन्हें पता था कि लोग यूज़, लोगों को देना ही पड़ेगा, जितना हम कह रहे हैं उतना प्राइस देना पड़ेगा, क्योंकि हमारा कंपटीशन उस टाइम पे नहीं है। तो मोनोपोली PRICING क्या हुई? <coughs> जब हमारे पास कंपटीशन नहीं है, कॉम्पिटिटर कोई भी नहीं है, कंपटीशन एब्सेंट है, तब जो प्राइस हम सेट करते हैं that is the monopoly pricing. ठीक है, उसके बाद हम बात करें next is expected pricing. Expected pricing that will be accepted by the consumer, that price. अब एक्सपेक्टेड PRICING भी क्या है? जो लोग एक्सपेक्ट करते हैं। आजकल देखा आपने, कभी भी प्राइस इतनी जल्दी से अनाउंस नहीं किया जाता। कोई भी प्रोडक्ट नया लॉन्च होता है तो उसका प्राइस इतनी जल्दी से लॉन्च प्राइस के बारे में नहीं बताया जाता, बस स्पेकुलेशन ही लगी रहती है। तो कंज्यूमर्स का रिस्पॉन्स देखा जाता है। सिर्फ खाली अगर मोबाइल कोई लॉन्च करना हो तो वन प्लस क्या करता है, वन प्लस नहीं को, कोई भी, सारे काफ़ी सारे यही कर रहे हैं। वन प्लस अगर <clears throat> सिक्स सेवन एट नाइन जो भी आए, वो क्या करता है, सिर्फ एक महीने पहले अपनी वीडियो को, इमेजेस को, न्यूज़ को वायरल कर देता है और कहता है जी ये हमारा वन प्लस का ये वाला वन प्लस नाइन सेवन एट जो भी है लॉन्च होने जा रहा है, तो उसका प्राइस अभी नहीं पता। तो उसका प्राइस कौन डिसाइड कर रहा है? उसका प्राइस कस्टमर्स भी डिसाइड करेंगे। कैसे? अब देखो कस्टमर्स क्या इससे एक्सपेक्टेशंस लगाते हैं। कोई कहता है कि ट्वेंटी एट थाउजेंड का होगा, कोई कहता है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का होगा, कोई कहता है थर्टी थाउजेंड का होगा, कोई कहता है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का होगा, ऐसे कुछ होगा। <clears throat> ये क्या एक्सपेक्टेड है, जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। मैं आपको ये मार्कर दिखाता हूँ, आप, आप कहोगे मुझे नहीं पता इसका प्राइस क्या, आप एक्सपेक्टेशन बताओगे अपनी, आप कहोगे अच्छा ट्वेंटी रुपीज़ का होगा, थर्टी का होगा। तो ये क्या होती है एक्सपेक्टेड PRICING. अब देखो यहाँ पे एक बड़ी छोटी सी कहानी होती है कि मान लो वन प्लस को जो कॉस्ट पड़ी थी वो कॉस्ट पड़ी थी ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। उसने सोचा था, उसने सोचा था कि मैं जब भी लॉन्च करूंगा तो मैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लॉन्च करूंगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का लॉन्च करूंगा। तो अब लोगों ने क्या एक्सपेक्ट किया, लोगों ने एक्सपेक्टेड PRICING क्या शो की, उन्होंने कहा ये ट्वेंटी एट थाउजेंड का हो सकता है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का हो सकता है, ये कुछ प्राइसेस बताने शुरू कर दिए। पर अब फायदा किसको हो रहा है? फायदा दोनों को होगा। दोनों को कैसे होगा? वन प्लस क्या करेगा, वन प्लस पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का लॉन्च कर देगा। इन्होंने क्या सोचा था, सबसे लीस्ट लेके चल रहा हूं, इसने सोचा था ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, और इसने सताईस हज़ार सोचा था, मिला कितने का इसको, ट्वेंटी, ऑलमोस्ट ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का। इसने सोचा था मैं लॉन्च कितने का करूंगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, इसको कितने का प्रॉफिट हो गया, वन थाउजेंड का। दोनों ही सोच रहे हैं, दोनों सोच रहे हैं कि वो फायदे में है। ये फायदा होता है एक्सपेक्टेड प्राइसिंग का। इसने सोचा था, कस्टमर सोच रहा था कि ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का होगा, पर मिला कितने का, लॉन्च कितने का हुआ, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का। देख खुश हो गया, अभी मैंने ट्वेंटी सेवन थाउजेंड सोचा था, पर कितने का है, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। इस, ये सोच रहा कि मुझे एक हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है। इसने सोचा था वन प्लस, इसने सोचा था, ब्रांड ने सोचा था कि चलो जब मेरा प्रोडक्ट बन जाएगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी थाउजेंड कॉस्ट पड़ी है और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का मैं प्रोडक्ट लॉन्च कर दूंगा, देखते हैं कि लोग क्या कहते हैं। लोगों ने कहा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, इसने क्या लॉन्च कर दिया, हालांकि इसने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का लॉन्च करना था, पर लॉन्च कितने का कर दिया, फिर और ऐड करके ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का लॉन्च कर दिया। ये भी फायदे में रहा, ये तो फायदे में रहा ही है। ये जो सोच रहा था, जो वर्चुअली सोच रहा था, इसको भी, कस्टमर को भी फायदा मिल गया। इसे बोलते हैं that is the expected pricing, कि कस्टमर क्या एक्सपेक्ट करते हैं। आजकल का ये ट्रेंड है, आजकल कोई भी ब्रांड इतनी जल्दी से अपने प्रोडक्ट को जब लॉन्च करते हैं प्राइस नहीं शो करते, वो करते हैं बुकिंग स्टार्ट। जब गाड़ियाँ लॉन्च होती है तो क्या करते हैं, बुकिंग स्टार्ट होती है जी, बुकिंग स्टार्ट होती है तो फिर क्या कहते हैं जी, प्राइसिंग किसी को पता नहीं होती, लोग बुक करवा देते हैं, कोई पाँच हज़ार दे के, कोई दो हज़ार दे के, कोई दस हज़ार दे के आपकी गाड़ियों की बुकिंग शुरू हो जाती है। फिर प्राइस, प्राइस लॉन्च से दो या एक या दो दिन पहले लॉन्च होता है, वो भी एक बहुत बड़ा इवेंट होता है और काफ़ी सारे लोग आते हैं वहाँ पे, और तब जाके वो जो प्राइस है वो लॉन्च होता है। तो ये क्या होती है, that is the expected pricing. फिर उसके बाद हमारे पास आती है कस्टमरी प्राइसिंग, वो price that is set according to the tradition. ऐसा प्राइस क्या होता है जो almost throughout the years, over the years, over the years वो क्या रहता है, प्राइस सेम रहता है, ऑलमोस्ट सेम रहता है, जब तक इकोनॉमिक कंडीशंस कुछ चेंज ना हो तब तक वो प्राइस सेम रहता है। आपने देखा होगा आज से बीस साल पहले भी एवरीडे का सेल जो आता था, एवरीडे का सेल जो आता था वो कितने का आता था, पाँच रुपये का आता था। जो बैटरी होता है, सेल होता है, वो कितने का आता था, पाँच रुपये का। फाइव स्टार का चॉकलेट भी कितने का आता था, फाइव रुपीज़ का। ये एक सेट हो गया। न्यूज़पेपर कितने का आता था, वो दो या दो या तीन रुपए के, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ा, इतने का आता है। ये क्या आता है, कस्टमरी प्राइसिंग। अब चेंज क्या हुआ फिर इसमें, प्राइस उन्होंने क्या रखा, सेम रखा, पर उसकी क्वांटिटी को चेंज कर दिया। जब वो पांच रुपए का फाइव स्टार का चॉकलेट आता था तो इतना बड़ा आता था, अब वो फाइव स्टार का है, फाइव स्टार का पांच रुपए का चॉकलेट ही है, पर उसका साइज छोटा कर दिया।
एवरीडे का सेल जो आता था वो तब भी पाँच रुपये का आता था पंद्रह बीस साल पहले, आज भी पाँच रुपये का आता है, पर उसका जो लाइफ है, उसकी लाइफ है वो क्या होगी, कम हो गई। पहले वो दो महीने चलता था, आज पंद्रह बीस दिन चलता है। तो ये वाला प्राइस वो सेम ही रखा पाँच रुपये, ओवर द ईयर्स वही प्राइस चलता आ रहा है, ठीक है, उसमें कोई चेंजेस नहीं है, नहीं आ रही तब तक जब तक कोई इकोनॉमिक कंडीशंस कुछ चेंज नहीं होती, इन्फ्लेशन नहीं आती है, कुछ ऐसी चीज़ें नहीं होती। तो न्यूज़पेपर भी वही दो तीन रुपये का, कब से वो दो या तीन रुपये का आपको मिलता है। मैगजीन्स आपको उतनी सस्ती वही दस बीस रुपये की मिलती है। तो इसे बोलते हैं कस्टमरी प्राइसिंग। फिर उसके बाद एक और आती है हमारे पास, that is the captive pricing. Captive pricing, captive pricing में क्या है? PRICING में क्या होता है कि हम अपने जो हम कह सकते हैं कस्टमर्स को कैप्चर करते हैं। क्या करते हैं? कैप्चर करते हैं। कैसे कैप्चर करते हैं? कोई भी प्रोडक्ट अगर हम, हम मान लो क्या कहते हैं, एक बहुत ही एक प्रीमियम प्राइस पे किसी प्रोडक्ट को लॉन्च कर देते हैं, सर्विसेज को लॉन्च करते हैं, खास करके सर्विसेज में यूज होता है, सर्विसेज लॉन्च करते हैं। फिर जो उसका प्रॉफिट है, जो बाकी कमाई करते हैं, वो कहाँ से करते हैं? बाकी सर्विसेज से करते हैं। जैसे किसी होटल्स में चले जाओ, वहाँ पे क्या करते हैं, आपको रूम चाहे आपको रूम चाहे आपको किसी हिल स्टेशन में चले गए या कहीं पे भी चले गए, टूरिस्ट स्पॉट पे चले गए, वहाँ पे आपको रूम मान लो फाइव हंड्रेड का मिलता है। आप कहते हैं यार बड़ा सस्ता मिल गया। अब ये तो चलो आपको खींचना था, कस्टमर को खींचना था, आपको खींच के ले आए। अब जो बाकी प्रॉफिट अर्न करना है वो कहाँ से करेंगे? जो बाकी की सर्विसेज आपको देने वाले हैं। वो बाकी सर्विसेज क्या है? आपका फूड, ठीक है, और सारे कोई भी जो चीज़ें होती हैं, चाहे वो आपको टैक्सी वगैरह का कोई खर्चा हो, ठीक है, वो सारा खर्चा कहाँ से निकालेंगे? यहाँ से, यहाँ से निकलवाएंगे, ठीक है। इसे बोलते हैं that is the captive pricing. पहले क्या किया, सिम दे दिया आपको, सिम फ्री में बांट दिया। क्या करते हैं, आपको सिम कितने का मिलता है? पहले मिलता था सौ रुपये का, पचास रुपये का, अब आपको फ्री में भी मिलने शुरू हो गया। आपको पता है अगर आपने फ्री में सिम ले लिया तो क्या करोगे? कभी ना कभी तो रिचार्ज करवाओगे। आपने सिम ले लिया, एक बार भी आपने पचास रुपये का रिचार्ज करवा, करवा लिया तो आपको वो उसकी कॉस्ट रिकवर हो जाएगी, बाद में बंदा करवाए चाहे ना करवाए। तो जिस बंदे ने सिम लिया तो वो कभी ना कभी तो बेचारा रिचार्ज करवाएगा, तो उसको उनका वो प्रॉफिट ही रहेगा। तो उन्होंने क्या किया, PRICING यूज़ की। PRICING क्या होती है कि आपको सिर्फ कस्टमर को उस प्राइस पे खींच लिया, कैप्चर कर दिया, अपनी तरफ खींचा, बाकी जो प्रॉफिट किया वो बाकी सर्विसेज से उनसे लेना शुरू कर दिया, ठीक है। तो ये थी हमारी कुछ PRICING की डेफिनेशंस, प्राइस, PRICING STRATGIES जो अलग-अलग ब्रांड्स, अलग-अलग मार्केटियर्स यूज़ करते हैं अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स के लिए, डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन पे इन चीज़ों को, इन PRICING STRATGIES को यूज़ किया जाता है। तो और सारी PRICING STRATGIES हमारी हैं, वो अगले लेक्चर में हम तैयार, अ, डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। तो aapka gurukul channel को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए।